किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। इस वीडियो में हम बात करेंगे मूंगफली की फसल सभी किसान भाई लोगों के तीस से साठ दिनों की अवस्था में हो गई है। तीस से साठ दिनों की बीच की अवस्था में मूंगफली की फसल में कौन-कौन से काम करना चाहिए, मैं इनमें दो से चार ऐसे काम बताने वाला हूँ जिनका अगर आप मूंगफली की फसल में प्रयोग के साथ स्प्रे कर देते हैं तो आपके मूंगफली की फसल में फ्लोरिंग ज़्यादा होगी, इसमें पौधे की बढ़वार और ग्रोथ भी अच्छी रहेगी, पौधे में बिल्कुल हरापन आएगा और मूंगफली की फसल में एकदम ज़्यादा उठाव देखने को मिलेगा। इसके अलावा मूंगफली में पीलापन दूर होगा और जलग्रहण की समस्या भी दूर होगी एवं कीट एवं फंगस का अटैक भी बिल्कुल दूर हो जाएगा। तो दोस्तों आप हमारा वीडियो शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक किसान साथियों के साथ शेयर भी जरूर करें। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो नीचे लिंक पर क्लिक करके जुड़ सकते हैं। दोस्तों जब मूंगफली की फसल तीस से साठ दिनों की अवस्था में हो जाती है उस समय पर मूंगफली की अच्छी ग्रोथ, अच्छी बढ़वार के लिए, अच्छे फूल के विकास के लिए आपको इसमें स्प्रे करना चाहिए। दोस्तों स्प्रे में आपको सबसे पहले दवाई लेनी है टाटा का टाटा मास्टर फंगिसाइड। दोस्तों इसके अंदर दो टेक्निकलों का मिश्रण होता है जो कि काफ़ी पावरफुल फंगिसाइड है। आपके मूंगफली की फसल में जड़ गलन की समस्या, पत्तों पर पीलापन आना, पूरा पौधा पीला पड़ना, ऐसी कुछ समस्या आ रही है तो यह दवाई आपकी मूंगफली की फसल में सभी रोगों का नियंत्रण कर लेगा। इसके साथ आपको एन पी के उन्नीस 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 खाद का प्रयोग भी करना चाहिए क्योंकि पौधे में नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की पूर्ति को पूरा कर लेगा, जिससे कि पौधे में एकदम हरापन आ जाएगा और पौधे की ग्रोथ ऑटोमेटिक बढ़ने लग जाएगी। तो इस समय पर आपको एन पी के उन्नीस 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 खाद का प्रयोग भी करना चाहिए। इसके अलावा इसी के साथ आपको इसमें एक कीटनाशक का प्रयोग करना चाहिए। कीटनाशक के रूप में आपको सिजेंटा कंपनी की अलिका का प्रयोग करना चाहिए। अलिका के अंदर भी दो टेक्निकल होते हैं, लेमड़ा प्लस थाइमेथोक्साम, जो कि आपकी मूंगफली की फसल में सभी प्रकार के रस चूसक कीट एवं छोटी बड़ी सेमी लोपर इल्ली को भी कंट्रोल कर लेता है। इसके साथ ही आपको एक बेस्ट टॉनिक का प्रयोग करना चाहिए। टॉनिक के रूप में आपको पीआई कंपनी की बायोविटा टॉनिक का प्रयोग करना चाहिए क्योंकि बायोविटा टॉनिक के अंदर चौंसठ प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्वों की मात्रा पाई जाती है, जो कि आपके मूंगफली के पौधे में छोटी से छोटी पोषक तत्वों को कमी को पूरा कर लेता है एवं पौधे में हरापन आ जाता है, पौधों में फूलों की संख्या भी बढ़ जाती है और फूल भी अच्छी विकास करते हैं और पौधे की ग्रोथ भी ऑटोमेटिक बढ़ती है। तो आपको ये चारों चीज़ों का स्प्रे आपको मूंगफली की फसल में करना चाहिए। अगर इन सभी के डोज की बात करें तो टाटा मास्टर का डोज आपको 300 ग्राम प्रति एकड़, एन पी के उन्नीस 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 खाद का डोज एक किलो प्रति एकड़ और सिजेंटा अलिका का डोज आपको 80 एम एल प्रति एकड़ और पी आई कंपनी की बायोविटा टॉनिक का डोज 300 एम एल प्रति एकड़ रखना चाहिए। इन सभी को आपको 200 लीटर पानी में मिलाकर आपको एक एकड़ में स्प्रे कर देना चाहिए। अगर आप मूंगफली की फसल में ये वाला स्प्रे कर देते हैं तो आपको 30 से 60 दिनों के बीच में किसी भी प्रकार की दवाई का स्प्रे नहीं करना है और मूंगफली की ऑटोमेटिक ग्रोथ बढ़ेगी और आपकी पैदावार भी अंत में जाकर ज़्यादा होगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।